नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आपके भी परिवार में कोई pension धारक है, चाहे वह वृद्धा हो, विधवा हो या फिर दिव्यांग हो, तो यह जानकारी आपके लिए है, क्योंकि pension yojana के तहत आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं। काफ़ी लंबे समय से सभी pension धारकों को इंतजार है कि उनकी pension kab aayegi, उनके बारे में आज हम आपको बताएंगे। काफ़ी लंबे समय से सरकार ने सभी pension धारकों की pension रोकी हुई है, अभी तक कोई pension नहीं भेजी है। आपकी pension कब आने वाली है उसके बारे में भी आपको यहाँ पर बताया जाएगा और साथ ही vridha pension, vidhava pension और divyang pension के तहत किसको कितनी pension दी जाती है उसके बारे में आपको यहाँ पर विस्तार पूर्वक बताया जाएगा। दोस्तों सरकार द्वारा प्रत्येक राज्य में अलग-अलग स्तर पर pension दी जाती है। सात सौ पचास रुपये, हज़ार रुपये और पंद्रह सौ रुपये, बारह सौ पचास रुपये pension के तहत एक ही राज्य में लाभ दिया जा रहा है। अब दोस्तों आप किस प्रकार से लाभ ले सकते हैं और आपकी pension कब मिलने वाली है, यहाँ पे आपको प्रूफ के साथ दिखाया जाएगा। तो दोस्तों आपसे निवेदन है कि वीडियो को पूरा वॉच करें, अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा है दोस्तों, तो वीडियो को जितना हो सके लाइक करें और शेयर करें। तो वीडियो शुरू करते हैं और आपको यहाँ पर विस्तार पूर्वक संपूर्ण जानकारी आपको दे देते हैं। दोस्तों आज हम आपको यहाँ पर राज्य pension के बारे में बताएंगे और केंद्र की pension जो होती है उनके बारे में भी आपको यहाँ पर जानकारी देंगे। दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि मुख्यमंत्री वृद्ध सम्मान, वृद्धजन सम्मान योजना pension. फिर दूसरी जो यहाँ पे pension दी गई है वह है मुख्यमंत्री एकल नारी सम्मान pension yojana. अब आप यहाँ पे देख सकते हैं जो पहली pension दी गई है यहाँ पर पचपन वर्ष व अधिक आयु की महिला और यहाँ पर अट्ठावन व अधिक आयु के पुरुष को यहाँ पर लाभ दिया जाता है। वहीं आप यहाँ पे देख सकते हैं मुख्यमंत्री विशेष योग्यजन सम्मान pension yojana. तो दोस्तों आपको यहाँ पे संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं आपकी आय की कि आपकी आय कितनी होनी चाहिए। अगर आप pension धारक हैं तो आपकी आय मुख्यमंत्री वृद्धजन सम्मान pension yojana के लिए आपको अड़तालीस हज़ार रुपये चाहिए होंगे। आपकी जो यहाँ पे आय होगी वह अड़तालीस हज़ार रुपये की होनी चाहिए वार्षिक आय। वहीं आपकी मुख्यमंत्री एकल नारी सम्मान योजना की जो pension है उसके भी यहाँ पर जो आय होनी चाहिए वह अड़तालीस हज़ार रुपये वार्षिक आपकी आय होनी चाहिए। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है कि किसी भी आयु का विशेष योग्य जन किस जिसकी यहाँ पर निराश्रित निराश्रिता यानी कि जो दिव्यांग होते हैं उनकी जो यहाँ पर विकलांगता होती है वह चालीस प्रतिशत से अधिक होनी चाहिए।
वहीं यहाँ पर प्राकृतिक रूप से जो बौने होते हैं, जिनकी हाइट तीन फीट या छः इंच से कम होती है, उनको भी यहाँ पर लाभ दिया जाता है। वहीं हिजड़ापन से ग्रस्त व्यक्तियों को यहाँ पर लाभ दिया जाता है। अब यहाँ पे आपको आगे जानकारी देते हैं। आपको बता दें, यहाँ पर सरकार द्वारा बताया गया है नंबर तीन स्टेप में। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है सरकार द्वारा मुख्यमंत्री वृद्ध जन सम्मान pension yojana के तहत आपको यहाँ पर कितना पैसा दिया जाएगा। अगर आपकी एज यहाँ पर पिछहत्तर वर्ष से कम है तो सात सौ पचास रुपये और पिछहत्तर वर्ष से अधिक है तो आपको यहाँ पर एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे। वहीं बात करें नेक्स्ट pension के बारे में, मुख्यमंत्री एकल pension yojana के तहत आपको यहाँ पर अगर आपकी एज यहाँ पर अट्ठारह से अधिक और पचपन वर्ष से कम है तो पाँच सौ रुपये और पचपन वर्ष से अधिक और साठ वर्ष से यहाँ पर कम है तो साढ़े सात सौ रुपये आपको दिए जाएंगे। वहीं अगर आठ आपकी जो एज है वह साठ वर्ष से अधिक है किंतु पचहत्तर वर्ष से कम है तो एक हज़ार रुपये और पिछहत्तर वर्ष से अधिक है तो आपको यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये pension के तहत दिए जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं संपूर्ण जानकारी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे बताया गया है कि अगर पिछहत्तर वर्ष से अधिक आयु के लाभार्थी को यहाँ पर बारह सौ पचास रुपये दिए जाते हैं। वहीं कुष्ठ रोग जो होता है यह भी दिव्यांग रोग में ही आता है, जो दिव्यांग व्यक्ति होते हैं उनके लिए ही यह है, लेकिन वह कुष्ठ रोग अलग से होता है, तो उनके लिए यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये pension का लाभ दिया जाता है। और यह किस pension के तहत लाभ दिया जा रहा है वह भी आप यहाँ पे देख लीजिए। आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना होगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बताया गया है मुख्यमंत्री विशेष योग्य जन सम्मान pension yojana, तो आपको यहाँ पे इस तरह से लाभ दिया जाएगा। और दोस्तों आपको बता दें कि जो जिनकी pension रुकी हुई है उन्हें कब से सरकार लाभ देने जा रही है, कब से उनकी pension आएगी, उसके बारे में भी आपको यहाँ पर बता देते हैं। जो pension धारक है, चाहे वह vradha pension हो, divyang pension हो या फिर viklang pension हो, वृद्ध vidhava pension हो, तो आपको बता दें इनकी pension सरकार द्वारा दस मई से, जी हाँ दोस्तों दस मई से प्रारंभ की जा सकती है, क्योंकि सरकार द्वारा यह नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। और दोस्तों आपको बता दें आपकी कौन सी pension है, आप हमें कमेंट के जरिए सेंड कर सकते हैं, मैसेज हमें भेज सकते हैं ताकि हम आपकी pension की जानकारी आपको दे सकें। दोस्तों जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं यह है राजस्थान राज्य की। राजस्थान राज्य में यह लाभ दिया जाता है। दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं करा है, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। तो दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। घर रहिए, सुरक्षित रहिए।